हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं शकरकंद का लच्छा पकोड़ा, जिसके लिए हमने यहाँ शकरकंद को धोकर पोंछ कर इस तरह से ग्रेट कर लिया है, किस लिया है किसने में ये हरी मिर्च ली हमने काट कर पकोड़े के लिए, और ये हमने हरा धनिया लिया है, इसे भी हमने काट लिया है। और यहाँ लिया हमने ये सिंघाड़े का आटा, हाफ़ कप। देखिए हाफ़ कप सिंघाड़े का आटा है, साठ ग्राम के आसपास ग्राम में। और इसके अलावा हमने यहाँ ली है ये लाल मिर्च पाउडर, जीरा लिया है हमने, खड़ा जीरा लिया है, और ये लिया है हमने व्रत वाला नमक। तो आज हम ये शकरकंदी की व्रत की रेसिपी बनाएँगे। इसके लिए हमने यहाँ एक बाउल लिया है। अब बाउल में हम सबसे पहले ये जो किसा हुआ हमारा शकरकंद है इसे डाल लेंगे। अब डाल लेंगे हम इसमें हमारे सिंघाड़े का आटा। आप सिंघाड़े के आटे की जगह व्रत में जो भी आटा यूज़ करते हैं उसे भी यहाँ पर डाल सकते हैं। हरी मिर्च और हरा धनिया डाल लेंगे हम। और अब हम यहाँ इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग व्रत वाला नमक, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे हम। यहाँ मैं आधा चम्मच, छोटी चम्मच से लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। ये जीरा लिया है मैंने छोटी चम्मच से आधा चम्मच, इसे भी मैंने हाथों से क्रश करके इसे डाल दिया है। अब हम जिस कप से हमने आटा लिया था उसी कप से हम पानी लेंगे। इस तरह से अच्छे से मिक्स करके थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसे बैटर को जो है बनाएंगे। हमें एक साथ बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी लेकर हम बैटर को रेडी करेंगे। फ्रेंड्स, इसी तरह की अगर आप मेरी और रेसिपी देखना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा हमें बैटर पतला नहीं करना है, बस पकोड़े तलते समय इस तरह से हाथों से छूट जाए ऐसा बैटर हमें रेडी करना है बनाकर। और हमने पैन में रख दिया ऑयल गर्म होने के लिए। ऑयल गर्म होने के बाद इस तरह से हम जिस तरह से पकोड़े बनाते हैं उसी तरह से हम इसे पैन में डाल देंगे इस बैटर को। और हमें इसे डालते से नहीं चलाना है, थोड़ा सा हल्का सा नीचे से जब ये फ्राई हो जाए तब हम इस तरह से धीरे धीरे इसे चलाएंगे और इस तरह से पलटाते हुए इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम तल लेंगे। फ्रेंड्स, आपने अगर मेरी स्नैक रेसिपी नहीं देखी है अभी तक तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। शकरकंदी की तीन स्नैक रेसिपी आपको मेरे वीडियो में एक साथ मिल जाएगी, आप डिस्क्रिप्शन से लिंक के द्वारा उसे देख सकते हैं।
बिल्कुल इस रेसिपी को बनने में फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता। दस मिनट में ये रेसिपी हमारी बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। देखिए फ्रेंड्स, हमारे जो पकोड़े गोल्डन ब्राउन कलर के हो गए हैं, अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम सभी पकोड़े तल लेते हैं। इस तरह से ये हमारे लच्छा पकोड़े शकरकंद के बनकर रेडी हो गए हैं। अब हम नेक्स्ट रेसिपी बनाएँगे, जिसके लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम शकरकंद लिया है, इसे भी हमने छील लिया है और हम इसे चाकू से इस तरह से मोटे मोटे पीस में काट लेंगे सभी शकरकंद को। और काटने के बाद हम इसे दो बार पानी से वॉश करेंगे, जिससे इसका कालापन कम हो जाएगा। इस तरह से हमने एक पानी से वॉश करके पानी को निकाल दिया है और दूसरा पानी हम इसमें हमने भर दिया है। अब हम रखेंगे गैस पर एक कुकर। ये कुकर हमने गैस पर रख दिया है। इसमें एक छोटी चम्मच हम डालेंगे घी, क्योंकि हम इसे व्रत के लिए बना रहे हैं। आप बिना व्रत के बनाएँ तभी इसे घी में आप बनाएँ। और इस तरह से वॉश करते हुए हम ये शकरकंद के कटे हुए पीस इसमें डाल देंगे। सभी शकरकंद के पीस डालने के बाद फ्रेंड्स अब हम डालेंगे इसमें शक्कर। यहाँ पर मैंने ये वन फोर्थ कप शक्कर ली है, ग्राम में तीस ग्राम शक्कर है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शक्कर को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब शक्कर डालने के बाद हम इसे अच्छे से एक मिनट के लिए मिक्स करेंगे, इस तरह से चलाते हुए। फ्रेंड्स, आपको अगर ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अब हम इसे ढक्कन को लगा देंगे और दो विसल आने तक मीडियम फ्लेम पर हमें इसे पकाना है। बिल्कुल भी फ्लेम आप तेज़ ना करें। देखिए हमारे शकरकंदी बनकर रेडी है। और आप इसे अगर हलवे की कंसिस्टेंसी में चाहते हैं तो आप यहीं पर मिलाते हुए इसे अच्छे से दबाते हुए मिक्स कर लें, हलवे की तरह बन जाएगी। और नहीं तो आप इसे पीस की तरह भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी है। आप एक बार इसे खाएँगे तो हलवा खाना आप भूल जाएँगे फ्रेंड्स, मेरी गारंटी है। ये इतनी टेस्टी लगती है। तो आइए इसे कर लेते हैं सर्व।
और ये भी बहुत जल्द बनकर तैयार हो जाती है। इसमें भी सात से दस मिनट का ही समय हमें बनाने में लगता है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी मीठी शकरकंदी बनकर रेडी है। अब आप इसे इस तरह से खाएँ और मुझे कमेंट में बताएँ कि कैसी लगी आपको दोनों रेसिपी। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में।